आज मैं आपको सिखाऊँगी सिर्फ तीन चीज़ों से चॉकलेट बर्फ़ी रोल बनाना। बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो चलिए बनाना शुरू कर लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे दूध लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक कप के करीब दूध लिया है और जितना हमने दूध लिया है उस उतनी ही हमने इसमें शुगर डाल लेनी है। तो एक कप दूध लिया है तो एक कप मैंने इसमें शुगर डाली है। इसके बाद यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच घी डाल लिया है। तो यहाँ पे मैं देसी घी डाल रही हूँ। घी डालने से जो है मिठाई में एकदम चमक आ जाती है और बहुत ही स्मूथ मिठाई हमारी बनती है, बहुत ही मुंह में घुल जाने वाली। तो इन सब चीज़ों को पहले हमने मिक्स कर लेना है अच्छे से चलाते हुए। तो सिर्फ एक या दो मिनट तक हमें इसको मिक्स करना है। तो देखिए एक या दो मिनट हो चुके हैं, इसको हमें मिक्स करते हुए लगातार मैं चलाते हुए इसको मिक्स कर लूँगी। तो ये हल्का सा मिक्स हो चुका है। तो इसके बाद हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाल लेना है। तो आप कोई भी ब्रांड का यहाँ पे मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हो। तो जितना हमने दूध डाला है उतना ही हमने यहाँ पे मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पे एक कप मिल्क पाउडर डाला है। तो मिल्क पाउडर को भी यहाँ पे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो पहले हमने सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है, उसके बाद हमने इसको गैस पे रखना है। पहले ही हमने इसको गैस पे नहीं रखना। तो ये देखिए सब चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो हल्की सी इसमें गुठलियाँ बनी है, जब हम इसको गैस पे रखेंगे वो अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो ये देखिए इसके बाद मैं इसको गैस पे रख लूँगी। और गैस पे रखने के बाद हमने लो टू मीडियम फ्लेम ही रखना है। एक गलती जो मैंने की है यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि इसको लगातार हमने चलाते रहना, इसको एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ना। आगे मैं आपको बताऊँगी कि मेरे से कैसे क्या गलती हुई है। तो ये देखिए मैं इसको लगातार अभी चला रही हूँ। तो इसको हमने सिर्फ लगातार चलाते रहना है। और ये देखिए स्मूथ सा टेक्सचर यहाँ पे आ चुका है। बिल्कुल कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको बनने में, कोई चार से पाँच मिनट ही लगते हैं। तो देखिए मैं लगातार चलाते रहूँगी और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। तो इसका एक स्मूथ सा टेक्सचर यहाँ पे बन चुका है और जितनी गुठलियाँ थी वो अपने आप ही देखिए यहाँ पे पिघल चुकी है। एक बात मैं कहना चाहती हूँ यहाँ पे कि अगर आपके पास यहाँ पे मावा है तो आप मावे का यूज़ भी कर सकते हो। तो मिल्क पाउडर कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आपके पास मावा है तो आप मावे से इस मिठाई को बना सकते हो। तो देखिए ये बिल्कुल अच्छे से उबाल आ चुका है इसमें। इसके बाद मैंने यहाँ पे जो है डेसिकेटेड कोकोनट का यूज़ किया है। तो मैंने यहाँ पे आधा कप नारियल का बुरादे को जो है मिक्सी में पीसने के बाद इसमें डाला है। तो देखिए मैंने ना इसको एक मिनट के लिए सिर्फ यहाँ पे थोड़ी सी देर के लिए छोड़ा था, तो ये नीचे लगना शुरू हो चुका है। तो आपको लाल लाल से इसमें दाने नज़र आ रहे होंगे।
तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि इसको लगातार चलाना, आप भी मेरे जैसी गलती मत करना, इसको छोड़ने की गलती मत करना, आप इसको लगातार चलाते रहना। मैंने इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था तो ये नीचे लग चुका है और इसने अपना रंग बदल दिया है। तो इसके बाद मैंने इसमें आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाला है। आप चाहो तो यहाँ पे केवड़ा वाटर का भी यूज़ कर सकते हो फ्लेवर के लिए, या फिर आप इन दोनों चीज़ों को स्किप भी कर सकते हो। तो ये देखिए, ये एक स्मूथ सा बैटर जो है बन चुका है और थिक बैटर बन चुका है, पर अभी इसको और भी थिक करना है ताकि इसकी chocolate barfi roll आसानी से बन जाए। आप chocolate barfi roll भी बोल सकते हो या फिर चॉकलेट कैंडी भी बोल सकते हो, जो आपका दिल करे वो आप इसको बोल सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, मैं इसको अभी लगातार चला रही हूँ और ये और भी थिक होता जा रहा है और यहाँ पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम करना है हमें। तो इसको लगातार चलाते हुए यहाँ पे मुझे चार तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये देखिए बिल्कुल थिक बैटर यहाँ पे बन चुका है। तो ये देख सकते हैं आप, अभी मैंने ना इसको गैस से नीचे उतार लिया है और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। तो ठंडा होने के बाद ये और भी थिक हो जाता है। तो आप देख सकते हैं, बस इससे ज़्यादा हमें और थिक नहीं करना है, इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो इसको मैं कढ़ाई से बाहर निकालूंगी क्योंकि ये कढ़ाई में ही जमना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखिए, मैं हाफ को ना एक अलग बाउल में डाल लूँगी, आधे को एक अलग बाउल में डालना है क्योंकि इसको हमने चॉकलेट फ्लेवर देना है आधे को, और आधा हमने वाइट ही रखना है। तो इसलिए जो ज़्यादा पोर्शन है वो आप निकाल लीजिएगा वहाँ पे, और थोड़ा पोर्शन है वो वाइट रखिएगा आप। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा वाइट रखा है और ज़्यादा पोर्शन जो है वो अलग बाउल में निकाल लिया है क्योंकि उसमें हम कोको पाउडर यूज़ करेंगे। आप चाहो तो वहाँ पे कलर भी यूज़ कर सकते हो, डार्क कलर, या फिर आप वहाँ पे फ्लेवर के लिए कोकोआ पाउडर यूज़ कर सकते हो। तो देखिए, इसको मैंने अलग रखा है। आप चाहो तो यहाँ पे इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो ऐसे ही। तो देखिए, ये मिक्सचर जो है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है, जिससे कि मैं हाथ लगा पा रही हूँ इसमें। तो ये अगर बाउल में चिपक रहा है तो आप बाउल में पहले घी या ऑयल यूज़ कर सकते हो, जिससे ये चिपकेगा नहीं, और हाथों में भी थोड़ा सा घी या ऑयल आप लगा लीजिएगा। तो इसके बाद यहाँ पे तीन छोटे चम्मच मैं कोकोआ पाउडर इसमें डाल दूँगी, जिससे कि फ्लेवर और टेस्ट दोनों बढ़ जाएंगे। और हाथों में थोड़ा सा घी या ऑयल आप यूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद इसको अच्छे से हमने मिक्स करना है। तो देखिए, मैं बिल्कुल अच्छे से इसको इसके अंदर मिक्स कर दूंगी। अगर आपके पास कोकोआ पाउडर नहीं है तो आप उसकी जगह पे यहाँ पे डार्क कलर का जो फूड कलर आता है आप वो यूज़ कर लीजिएगा। कोकोआ पाउडर से चॉकलेट वाला फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में, तो लगेगा ही नहीं कि इसको आपने घर पे बना के तैयार किया है। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद इसका हमने रोल बनाना है। तो देखिए, मैं इसका ना थिक सा एक रोल बना लूँगी।
तो ये देखिए, इसके बाद मैंने ना इसके दो पार्ट कर दिए और एक पार्ट को हम साइड में रख देंगे। तो ये वाइट वाला पार्ट फिर हमने लिया है, वाइट वाले पार्ट के भी मैं दो पार्ट कर लूँगी। तो देखिए, और जो ये पार्ट है हमने साइड में रख देना, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। ये जो वाइट वाला पार्ट है ना, इसका हमने बिल्कुल पतला सा रोल बना लेना है। तो देखिए, मैं यहाँ पे ना जो ये चॉकलेट वाला है ना, इससे बिल्कुल पतला करना है इस, और इसके ऊपर चिपका देना है रोल बना के। फिर हमने दूसरा पार्ट लेना है, फिर इसका ऐसे ही पतला सा रोल बनाना है। दोनों वाइट वाले पार्ट को ना इसके दोनों तरफ चिपका देना है। चिपकाने के बाद फिर इसको हमने रोल करना है। तो देखिए, इसको रोल करने के बाद एक हाथ को इसके ऊपर रखना है और दूसरे हाथ को ऐसे हमने देखिए ऐसे शेप दे देनी है। तो एक हाथ को हमने चलाना नहीं है, दूसरे हाथ से हमने ऐसे शेप दे देनी है इसकी। तो आप देख सकते हैं ये बढ़िया सी शेप जो है इसकी आ चुकी है। तो इसको शेप देने के बाद फिर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए, तो ये शेप आने के बाद इसकी हमने साइडों में से कटिंग कर लेनी है और फिर इसको ना बराबर हिस्सों में हमने काट लेना है। तो देखिए, यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ आपको, बहुत ही टेस्टी जो है बर्फ़ी रोल जो बनके तैयार हो चुका है, चॉकलेटी बर्फ़ी रोल। तो ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आप चॉकलेट कैंडी भी बोल सकते हो, chocolate barfi roll भी बोल सकते हो। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनती है ये। इसमें आपको चॉकलेट का भी फ्लेवर आएगा और मावे का भी फ्लेवर आएगा। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।